सिदु मुसे वाला कतल केस दे विच फरेंसिक रिपोर्ट दे विच हो चुकाई वड़ा खुलासा मुसे वाला नो लगियां सी सिद्धियां सत गोडियां अते थार दे उपर किते गई सी पच्ची फायर सिदु मुसेवाला दे कतल कांट दे मामले दे विच फरेंसिक दी रिपोर्ट समनी आ चुकी है मुसेवाला दा कतल AK-47 तो इलावा 0.30 बोर अते 9mm पिस्टल दे नाल किता गया सी एक खुलासा मुसेवाला दे शरीर अते वारदात बाली जगां तो मिलियां गोडियां दी जांच करन तो बाद होया है हाला कि पुल्स अजे तक कतल दे विच इस्तमाल किते गए हथियार रिकावर नहीं कर सकी है सुत्रां तो मिली जानकारी दे मुताबिक मुसेवाला दा कतल करन तो बाद शूटर तेजी दे नाल फरार हो गए अते वारदात दे विच बरते गए हथियार हरे अना तो कोई व्यक्ती लेके चला गया सी फोरेंसिक जांस तो बाद पुल्स ने खुलासा किता है कि सत गोडियां सिद्धियां सिद्धू मुसेवाला नू लगियां सान मुसेवाला जिस थार दे राही जारे सन उस दे उपर शार्प शूटरां दे बल्लों कुल पच्ची तो ज़्यादा फाइर दा गेगे सी इस दो बाद अस दिये कि सिद्धू मुसेवाला नू कतल करन वाले छे शूटरां दे विच्चों तिन नू पुल्स ने गरफ्तार कर ले आए गरफ्तार शूटरां दे विच्च मुख शूटर प्रियवर्त फौजी वी शामिल है इस दो इलावा अंकित सेरसा अते कशिश नूवी गरफ्तार के ताजा चुकाई जदकी जगरूप रूपा मनप्रीत मनू कुसा अते दीपक मुंडीनों अजे तक पुल्स गरफ्तार नहीं कर सकी है जेड़ तिन शार्प कुटरानों गरफ्तार के ताजा आए ओवी दिली पुल्स दे वल्नों फड़ेगे ने जदो कि पंजाब पुल्स अजे तक इस कतल कांड दे विच्च कोई वड़ी काम्याबी हासल नहीं कर सकी है इस तो इलावा इस हाई पर फाइल कतल दे विच्च शामल मददकार आते होरानों पुल्स देवल्नों के रफ्तार की ताजा चुकाई बेरी रिपोर्ट शर्दी कला टाइम टीवी